बच्चों, ट्रिक्स हमारी लाइफ को आसान कर देती हैं। कई सारी ऐसी ट्रिक्स होती हैं, समय बचाती हैं, पैसा बचाती हैं, बहुत सारी परेशानियों से दूर कर देती हैं। ना जाने कौन सी ट्रिक हमें कब काम आ जाए, इसलिए ट्रिक्स को कभी मिस नहीं करना चाहिए, हमेशा सुनना चाहिए, चाहे वो घर में मिले या बाहर से। और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। आज मैं कुछ ऐसी ट्रिक्स बताऊंगी जो त्योहारों से भी रिलेटेड हैं और कुछ अलग भी हैं जो कि हमेशा हमें काम आती हैं। पहली ट्रिक त्योहार को लेकर बताती हूँ। अक्सर त्योहार का टाइम है, हम ज्वेलरी तो काफ़ी सारी खरीदते हैं, सोने की चांदी की ना सही आर्टिफिशियल मैचिंग तो ज़रूर खरीदते हैं। अब ऐसे में उसका सही रख रखाव कैसे किया जाए, उस आर्टिफिशियल ज्वेलरी को भी काफ़ी लंबा चला सकें, चमकदार बना के रखें, तो उसके लिए चाहिए आपको छोटी सी ट्रिक। आर्टिफिशियल ज्वेलरी सुंदर तो बहुत होती है पर महंगी भी बहुत होती है। इसे लंबे टाइम तक नए जैसी रखने के लिए एक ट्रिक फॉलो कीजिए। नेल पॉलिश का टॉप कोट जो ट्रांसपेरेंट होता है, हल्के हाथ से ज्वेलरी पर लगा लीजिए, जिससे वो सिक्योर हो जाए। अब आप जब कभी उसके ऊपर पानी भी डाल देना तो वो ज्वेलरी आपकी खराब नहीं होगी। अब बारी आती है बच्चों दूसरी ट्रिक को। जैसे कि आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनने में मन तो सबका करता है क्योंकि उसकी डिज़ाइनें इतनी सुंदर होती हैं, लेकिन कई लोगों के कान में इतनी परेशानी होती है कि वो आर्टिफिशियल जैसे ही ज्वेलरी पहनते हैं उनके कान पकने लगते हैं। इसके लिए लाई हूँ एक बढ़िया सा उपाय। आपको बस एक काम करना है, जो इयररिंग्स के पीछे वाली स्टिक होती है उसे तीन चार बार गार्लिक लहसुन में इंसर्ट करें और फिर इस इयररिंग्स को आराम से पहनें। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि गार्लिक के अंदर एंटीबैक्टीरियल एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होती है जो कान को पकने नहीं देती है। बच्चों, अब बारी आती है कुछ घरेलू ट्रिक्स को लेकर। जैसे कि त्योहारों का समय चल रहा है, हम लोग नारियल जिसको गोला कहते हैं लेकर रख देते हैं। कई बार उसे काटने के बाद रखते हैं, उसमें फंगस लग जाती है दस दिन के ही अंदर। कई बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ है। तो उसके लिए कौन सी ट्रिक है बच्चों, वो देख लेते हैं। जैसे कि बच्चों, नारियल जो गोला होता है उसको यदि आप लंबे टाइम तक रखना चाहते हैं तो आपको बस थोड़ा सा घी लगाकर डब्बे में बंद करके रख देना है, कभी उसमें फंगस नहीं लगेगी। आजमा कर देख लीजिए। बच्चों, चलते हैं एक और ट्रिक को देखने। अब त्योहारों में अक्सर हमारे यहाँ खीर तो बनती है, जैसे कि लौकी की बनेगी, शकरकंद की बनेगी, साबूदाने की बनेगी, सिवई की बनेगी या फिर चावल की बनेगी। इस खीर को बनाते टाइम जो बिगनर्स हैं हमारे डर जाते हैं, उन्हें लगता है कई बार ये खीर हमारी फट जाती है। ऐसा ना हो तो इसके लिए छोटी सी ट्रिक को फॉलो कीजिए। और आपको इसके लिए डरना भी नहीं है क्योंकि जो चीज़ मैं आपको डालने के लिए कह रही हूँ वो तो already milk made condense milk के अंदर होती है, वो है मीठा सोडा। तो जब भी आप कोई भी खीर बनाते हो उसमें एक पिंच अगर आप मीठा सोडा उबलते दूध में डाल देंगे तो चाहे जो भी आप खीर बनाएंगे वो और दिनों से ज़्यादा अच्छी बनेगी। सब आपकी तारीफ ज़रूर करेंगे और फटने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। बच्चों, बारी आती है चिली पनीर बनाने के लिए। अब चिली पनीर बनाएं या चिली पटेटो बनाएं, उसमें एक कोटिंग होती है जो हमें उस चीज़ को क्रिस्पी बनाने में मदद करती है। अभी हाल ही में हमारा जो दूसरा चैनल है मसाला किचन, मैंने वो रेसिपी दी है। जैसे चिली पनीर बनाते हैं उसी तरीके से हमने चिली पटेटो बनाए हैं, बिल्कुल अलग तरीके का लगेगा। इसकी कोटिंग निकल जाती है, ये मेरे बहुत सारे व्यूअर्स शिकायत करते रहते थे। आप चिली पनीर बनाएं या चिली पटेटो बनाएं, इसकी कोटिंग ना निकले तो इसके लिए छोटी सी ट्रिक है। आपको क्या करना होगा, आपको जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उसको पहले एक डिश में डालना होगा। पनीर हो या आलू हो, उसे पहले कोट कर लेना चाहिए। उसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी डालकर जब आप डिप करके फ्राई करेंगे तो नॉर्मल डेज से ये ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। इसकी कोटिंग निकलने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। जब एक बार ये परफेक्ट बन जाते हैं ना, तो चिली पनीर हो या चिली पटेटो बहुत ही परफेक्ट बनते हैं, रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा अच्छे। बच्चों, अक्सर ऐसा होता है हम लोग फ्रिज में सैलेड ला के रखते हैं और फिर किसी वजह से हम खा नहीं पाते, वो मुरझा से जाते हैं। तो खीरे हों, टमाटर हों, प्याज हो, नींबू हो, जो भी चीज़ आपके पास है उसे अगर आपको फ्रेश फ्रेश काटना है तो उसे थोड़ी देर आइस वाले पानी में रख के देखिए, पंद्रह मिनट में ऐसे लगेंगे जैसे आपने अभी ताज़े खरीदे हैं। बच्चों, जो हमारे बिगनर्स हैं वो प्याज काटते हैं तो प्याज काटते टाइम उनके बहुत आंसू आते हैं, ऐसे में बड़ी परेशानी आती है। तो ये ट्रिक ज़रूर फॉलो कीजिए। जैसे कि आप प्याज काटने जा रहे हो, अगर आधा घंटा पहले समय है आपके पास तो प्याज को एक पॉलीथिन में डालकर फ्रीजर में रख दीजिए, जिससे होगा ये प्याज थोड़ा सा ड्राई सा हो जाएगा, उसके अंदर जो पानी होता है ना वो थोड़ा सूख सा जाएगा। जैसे ही अब आप प्याज निकाल कर फटाफट से काटने लगोगे, आपका काम आसान, कोई आंसू आंसू आएंगे ही नहीं। ऐसे ही एक और भी ट्रिक बताती हूँ। कई बार सुबह सुबह हमें खाना बनाने की जल्दी होती है, ऐसे में टमाटर का छिलका हमें डिस्टर्ब करता है तो टमाटर को हमें उबालना पड़ता है। अगर ऐसा आपके साथ भी होता है तो आप एक दो घंटा पहले या रात को टमाटर को फ्रीजर में रख दीजिए कट लगाकर। सुबह जब आप उठेंगे उस टमाटर को निकालिए, स्किन हटाइए, उस टमाटर को यूज़ कर लीजिए। ये सारी ट्रिक्स आपको इन त्योहारों में जब काम बहुत ज़्यादा होते हैं, सफाइयों के भी, बच्चों को भी पढ़ाने के, सजने संवरने के भी, तो हमें इन ट्रिक्स को यदि पता होता है तो हमारे काम बड़े आसान से हो जाते हैं। ये बात सच है कि नहीं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली को। और हाँ बच्चों, एक शिकायत है मुझे आपसे, चैनल पर अगर आप नए आते हो, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने से होता ये है हमारी फैमिली बड़ी और बड़ी होती है, ये टोटल फ्री होता है। बच्चों, एक और ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हम चाहे पोहा बनाएं, चाहे हम उपमा बनाएं, जीरा आलू बनाएं, राई आलू बनाएं या कोई भी तड़का वगैरह बनाएं, ढोकले के ऊपर ही तड़का जैसे लगाते हैं तो हम क्या करते हैं, ऑयल में राई डालते हैं।
अब गैस पास में होता है, साथ में आपने दूध रखा हुआ है, राई चटकती है बहुत ज़्यादा, कई बार हाथों पे लग जाती है, जल जाते हैं हमारे हाथ, और कई बार वो राई उछल उछल के दूध पर दही पर गिर जाती है, जो कि हमें बहुत बुरा लगता है। ऐसे में क्या करें, कोई ऐसी है ट्रिक? है ना मेरे पास ट्रिक, तो चलिए वो बताती हूँ आपको। जैसे कि आपने ऑयल रखा, आपने उसमें राई, करी लीव्स, हरी मिर्च जो भी रखा है, अब वो उड़े ना तो उसके लिए आपको थोड़ा सा नमक डालना है। पहले डाल दें राई से पहले, या राई डालते ही आप नमक डाल दें, चॉइस आपकी है। जैसे ही आप नमक थोड़ा सा डालेंगे राई बिल्कुल भी नहीं उछलेगी। आप ये ट्रिक आजमा के देख लीजिए बच्चों। चलते हैं एक और ट्रिक देखने। त्योहारों के समय में अक्सर हमें कहीं बाहर जाना होता है। अब फ्रिज में आपने दूध रखा हुआ है, आप चार दिन पाँच दिन बाद लौट रहे हो, ऐसे में आपको टेंशन होता है जब मैं आऊँ मुझे दूध भी चाहिए, क्योंकि जब हम थके हुए ट्रैवलिंग से आते हैं हमें चाय का कप तो चाहिए या छोटे बच्चों के लिए दूध तो चाहिए। ऐसे में आपके पास दूध भी बहुत ज़रूरी है। कभी हम रात को आते हैं तब दूध कहाँ से आएगा। अब वो दूध रखा है वो ख़राब ना हो तो इसके लिए दो उपाय मैं आपको बताती हूँ। या तो इस दूध में एक पिंच मीठा सोडा डालकर छोड़ जाइए, आपका दूध कुछ नहीं बिगड़ेगा। अगर आपको सोडा नहीं डालना है, छोटे बच्चों के लिए दूध चाहिए, तो आपको क्या करना है, इस पूरे दूध को लीजिए और क्या कीजिए, मलाई वगैरह हटा के आइस ट्रे में भरकर फ्रीजर में रख दीजिए। आइस ट्रे में नहीं रखना है कि उसी पतीले को उठा के फ्रीजर में रख दीजिए, आपका दूध बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। चार दिन बाद, पाँच दिन बाद जैसे ही आप आएंगे, थोड़ी देर पहले ही जब आप उसे निकाल के रखेंगे, दूध जो जम चुका है वो पिघल कर दूध जैसा हो जाएगा, आपकी चाय भी बन जाएगी, दूध पीना है तो दूध भी पी सकोगे। है ना बड़ी आसान सी ट्रिक बच्चों, ये ट्रिक ज़रूर आपके काम आएगी। बच्चों अब बारी आती है त्योहारों को लेकर एक और ट्रिक। चिक्की अक्सर हम सर्दियों में या त्योहारों में ज़रूर बनाते हैं। मुरमुरे की चिक्की, तिल की चिक्की, ड्राई फ्रूट की चिक्की या मूंगफली की चिक्की। इसके लिए एक खास ट्रिक बताती हूँ जो कि मैंने अपनी दीदी से सीखी है। जैसे कि आप चिक्की बनाते हो उसकी रेसिपी तो आपको मसाला किचन पे ढेर सारी मिल जाएंगी, लेकिन ये ट्रिक तो मुझे भी नहीं पता था। तो इसके लिए आपको करना क्या है, जिस पर भी आप चिक्की डालने वाले हो, स्लैब पे डालने वाले हो, चॉपिंग बोर्ड पर डालने वाले हो, थाली पर डालने वाले हो, उस थाली पर या चॉपिंग बोर्ड पर आपको घी नहीं लगाना है, आपको ऑयल लगाना है। ऑयल लगाओगे और फिर जब चिक्की डालोगे, चिक्की बड़ी आराम से निकलेगी। अगर आप घी डालते हो तो चिक्की जब ठंडी हो जाती है, बाद में निकालने की कोशिश करते हो तो अच्छी नहीं निकलती और नीचे जमी जमी होती है। तो ये छोटी सी ट्रिक है, बड़े ही काम की है। बच्चों काफ़ी सारी ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आप इन्हें फॉलो कीजिए, एंजॉय कीजिए। आगे भी आपके साथ हमेशा मिलती रहूँगी, आपकी बहुत सारी हेल्प की वीडियो बनाती रहूँगी। नमस्ते।